हे गाई स्वागते आप सभी का एक और नई वीडियो में तो दोस्तो हमारे जुरासिक पार्क की जंगलों में आ चुका है सारेन एड आप लोग सारेन एड को तो जानते हूंगे ना उसके दो बड़े-ड़े मुह होते है और उसने आते ही भाई जुरासिक पार्क की अंदर ज लगाए सकते होना कि भाई उसने बड़ा डानोसोरी मार दिया तो हम लोग तो भाई उसके सामने क्या ही टिकेंगे भाई अब तो सारेन हेड जुरासिक पार्के जंगलों से निकल कर हमारे रेलवे स्टेसन तक आ जाता है अभी उसका कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा भाई हम लोग पुलिस वालों को बुला लेंगे ये देखो भाई मेरे डोगी कितनी गोर करके मेरी बातों को सुन रहे तो दोस्तों मैंने पुलिस वालों को तो कोल मिला लिया है लेकिन हमें एक बहुत जरूरी काम करना है और काम पता है क्या है हमें जुरासिक पार्क में जाना है और वहाँ पे भाई जो भी डाइनसोर के बच्चे बच गए है उन सब को अपने घर पे लाना है वरना भाई सारे नेड उन सब को भी मार डालेगा इसलिए जल्दी सी जुरासिक पार्क चलते है और वहाँ पे भाई बचे हुए डाइनसोर के बच्चे नहीं नज़रा रहे पता नहीं भाई वो सारेनेट के डर सी कई छुम गए होंगे तो दोस्तों मेरे को जुरासिक पार के बाहर एक बहुत बड़ा डाइनसोर मिला और उसके कुछ बच्चे ये लोग भाई अपनी मा को जगाने की कोशिश करें लेकिन इन लोगों पता नहीं कि वो मर चुकी है बच्चो आओ तुम मेरे घर पे चलो भाई वरना सारेनेट तुम सबको भी मा डालेगा विसे बच्चे बहुत जिदर डर चुके है आओ भाई आओ अरे भाई हड़ तो सही मेरे सामने से ये लोग मेरे को जाने भी नहीं दे रहे अरे भाई व दोस्तो हम लोग पहुंच चुके हैं हमारे नए घर पर आज से ये मेरा नए घर इन सभी डानासर के बच्चों का भी घर है वैसे बाई यो ये काफी चलाते अरे तुम इतना ज़ादा मत चलाया करो ये देखो मेरे डानासर की बच्चे तो इतना कभी नहीं चलाते ये तो चुप चाप एकदम खड़े रहते हैं और मुझे बेटने भी देते हैं वैसे भाईयो इतनी दूर से पेदल पेदल चल के आया हूँ ना तो काफी जड़ टाइम हो गया वैसे में बाइक पीछे पीछे नहीं आते ना इसलिए वैसे यह लोग आपस में गले भी मिल रहें चलो बस ओ यह इतने चोटे कैसे होगे आओ बेटकी नीचे नहीं जाना है शे लोग काफी दर डर चुके है सारन हेरे बेटके नीचे थोडी सोते है कोई बेटके उपर जाओ उसके उपर जाके सूओ बिल्कुल मेरी तरह वैसे ये लोग क्या भाई मैं खुद भी अब तो जुर भाई यो पुलिस अब आ चुकी है आज राज सारे नेट का खेल खतम होने बाला है हाँ दोस्तों पुलिस वालों ने भाई अपना देरा जमा लिया है वहाँ पे धेर सारी पुलिस की गाड़ी आ चुकी है और सभी पुलिस वाले अपनी गणों को लेकर एकड़म प्रम तेना आथ हो चुके है वैसे मेरे को नहीं लगता कि भाई इतने सी पुलिस वाले काफी होगे और ये लोग तो भाई आसानी से उस से मारे जाएगे मेरे को तो जी साय लगता है उसको हराने के लिए भाई फोजियों का टेंक चाहिए और यह यहाँ पे क्या घर रहा है इसे चलो भाई अभी देखते हैं कि आज रात क्या होने वाला है वैसे भाई यहाँ पे पुलिस वाले भी काफी जादा है और मेरे डानासोर के बच है न वो भी भाई इनकी फाइट देखने के लिए आचुए है यहाँ पे चलो भाई देखते हैं यह है इन सब का लीडर भाई लीडर बहुत जदर डेंजर लग रहा है न इन सब को लीड करने वाला है पुलिस वालो फ्रेंगलिन भाईया तुमारे पेरों में गिरता है तुम लोग केसे भी करके उस सारे हेट को मार डालो फ्रेंगलिन तु तो बहुत डर्पोग निकला वे तुने तु मेरे पेर ही पकड़ लिए ओ डरपोक वो भी फ्रेंकलिन भाई में तुम्हारी गाड़ी की उपर चड़ रहा था ना तब मेरा पेर पिजल कर में सीदे तुम्हारे पेरों में आके गिर गया ठीक है वरना भाई मेरे को पेरों में गिरने का कोई शोक नहीं है डरपोक होंगे तुम सबी पुलिस वाले ठ लोक तो मेरे को गन दिखाएगे चोटे मोडे पुलिस वाफी सर चला जा भाई तु जानता नहीं तेरे सर से जाके पूछ मेरा नाम कौन है अभी चला गया ना चुप चाप से ठीक है भाईयो अभी देखते कि क्या ये पुलिस वाले मिरकर सारे नेट को हरा पाएंगे ना वेसे मेरे पास में भी तोप अगरा सब चीज है अरे नहीं भाई मैं इनकी गाड़ी के उपर छड़ी क्यों नहीं पाता हूँ मैं जेसी छड़ता हूँ हमेशा गिर जाता हूँ पता नहीं इन लोगों ने एसा क्या रख दिया है इस गाड़ी के उपर तो दोस्तों देखत के बच्चे हैं न मैं इनके ऊपर बेटने की कोस्ट इस करता हूं लेकिन ये लोग तो भाई मिरे को बेटने ने देते पता नहीं क्यों मेरे पुराने वाले डायनसौर तो देखो भाई एकदम आसानी से बेटने भी देते हैं शायद इनको मिरे को ट्रेनिंग देनी तुम सब लोग मेरे पीछे पीछे आजाओ वेसे भाई तुम लोगों को आज रात में कमरे में बंद करने वाला हूँ वरना सायरन हेट भाई तुम लोगों को भी मार डालेगा चलो वेसे मेरे पीछे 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 आओ तुम सब लोग ये तीन ही है क्या भाई वो दो लोग बता दू कि तुम लोगों को धेर सारी मचलिया मिलेगी खाने के लिए इसलिए इंसानों को मत खाना है जिदे को मेरे डाइनसोर के बच्चे थे ना वो भी पहले खाते थे इंसानी लेकिन आप तो ये लोग बिल्कुल भी नहीं खाते और तुम लोग भाई जितनी जल्दी स् यानव के पास में आओंगा देखते कि पुली्स वाले मार पाएंगे अब है पता है यार तम लोग वह इतना डर किस से लग रहा है तुम लोग मेरे बेट की नीचे केसे जा रहे हो ठीक है अभी जाओ बेट की नीचे जाओ या फिर बेट की उपर जाओ लेकिन तुम्हें इस घर से बाहर नहीं निकलना है ठीक है तो दोस्तो रात हो चुकी है और चारो तरफ अंधेरा ही अंधेरा है भाई मेंने जुरासिक पार से जो बच्चे लाए था ना उन सब को सुना दिया है बस मेरे पहले वाले डाइनसोर के बच्चे रा वही जाएंगे मेरे साथ में ओ बाकी तो जा भी चुके है बस ये एक ही बच्ची होई है चल भाई मेरे को बिटा उपर और मेरे को भी लेके चल उन पुलिस वालों के पास में देते हैं कि क्या अजरा सारन हेट जंगल से बाहर निकल कर हमारे रेलवे स्टेशन के पास में आएगा चल प्यारी जल्दी से चल और ये मैंने लाइट भी जला दिये भाई यानि ये काफी मस्त वाला गिलिची हम लोग भाई काई पर भी जा सकते हैं ये वाली लाइट जला गर ठीक है भाई वेसे मेरे को लाइट बंद कर देनी चाहिए वरना पुलिस वाले मेरे को इमार डालेंगे भाई क्योंकि सारन हेट भी रात की अंदर यानि आग जला लेता है अपने मुह की अंदर तो दोस्तो हम लोग आ चुके हैं रेलवे स्टेशन पर और यहां पर भाई काफी ज़दा डराओनी आवा जा रही है वैसे भाई लोगों क्या आप लोगों को पता है कि उसका नाम सारन हेट क्यों पड़ा है क्योंकि भाई वो अपने मुह की अंदर से बहुत खतरनाक सारन बजाता है भाई उसके यानि आवास से कान की परदी तक फड़ जाते है वेसे भाई वो हे कहां पे, मेर को जंगल के अंदर, नगए जंगल के अंदर जंगल के बार जो यह जाली है इसकी उपर छड़ कर देखना ही पड़ेगा, चल भाई फ्रेंगिल भाई जल्दी से देख वेसे यहां पे इतना भी जदा अंधेरा नहीं है आज पता नहीं भाई शायद अमावस की रात होगी अमावस की रात नहीं पूर निमा की रात भाई इस दिन क्या है कि हमारा चांद है ना वो काफी जदा बड़ा होता है इसलिए जदा अंधेरा नहीं होता है चल भाई मेरे को तो कोई भी नजर नहीं ऩारा है यहाँ पहीं नहीं है अरे भाई क्या आगर राए तू ओ हम लोक तो जंगल के अंदर आ गए ओ यहाँ पहीं तेज आवाज है शायद मेरी तरह पहीं आरा है क्या मेरे को देख तो नहीं राए लेकिन वो खहीं पर भी होसकता है भाई वो पेड़ की तरह थोता है पेड़ की रंका होता है विसे मेरे को जल्दी से बाहर जाना पड़ेगा भाई वरना वो मेरे को ना पकड़ ले शायद आने वाला है भाई उसकी आवाज तेज होती जा रही है क्या दोस्तो सारेन हेड को पुलिस वाले मार पाएंगे अभी मेरे को भी नहीं पता लेकिन भाई जब बड़े डायनोसोर को उसने मार दिया है तो पुलिस वाले तो उसके सामने क्या है लगेगे भाई अभी मेरे को जल्दी से भाई बुलाने पड़ेगे भाई ताकि मैं इक्स पार्ट में तब तक के लिए बाई बाई